में आपका स्वागत है। जय श्री रामाकृष्ण। आज आपको बता रहा हूँ, आजकल की जो लाइफस्टाइल है उसके अंदर आप देखेंगे, जो आजकल की जीवन शैली है उसके अंदर आप देखेंगे तो शहरों से लगाकर गांवों के बीच में भी एक स्ट्रोक के रोगी काफ़ी बढ़ गए हैं, हृदय रोग काफ़ी हो चुका है। आपने देखा होगा काफ़ी लोगों को पक्षाघात अर्थात लकवा होता है। तो ये होने के जो कारण है, इसमें साइकोलॉजिकल और आपकी डाइट मेन रोल रखती है। इसमें अगर आप देखेंगे तो जीवन शैली में काफ़ी बदलाव आ गया है, अत्यधिक स्वतंत्रता हो चुकी है, अत्यधिक पैसे आने लग गए हैं और खान पान पर और आहार विहार पर नियंत्रण खो चुका है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से एक 55 साल की महिला मेरे पास में अपने उपचार के लिए आई, तो मैंने उसे यही कहा कि आप पहले लिपिड प्रोफाइल लेके आ जाइए। उसके साथ मैं उसे डायबिटीज़ की जांच के बारे में भी मैंने पूछा, तो वो सरकारी लैब से अपनी रिपोर्ट लेके आई। वो रिपोर्ट मैं आपको बता रहा हूँ। ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। मैं डॉक्टर गुना सिंह राणावत, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूँ कि आजकल की जीवन शैली में पक्षाघात, लकवा अर्थात स्ट्रोक बहुत आ रहे हैं, जो आप अपने आसपास में सुने होंगे, देखे होंगे, जो युवा लोग भी आजकल पीड़ित है। अब ये जो 55 साल की महिला है, उनके बारे में जो उसकी रिपोर्ट है, सरकारी है, वो आप देख लीजिए कि इनके फास्टिंग जो शुगर आई है वो 126 आई है, जबकि 170 से 110 होनी चाहिए, अर्थात डायबिटीज़ की ओर इनके बढ़ते कदम है। यूरिया नॉर्मल है और क्रिएटिनिन वो भी नॉर्मल है, क्योंकि इनके जो कमर दर्द वगैरह की काफ़ी शिकायत थी, पेशाब की शिकायत की वजह से करवाया गया था। अब लिपिड प्रोफाइल आप देखेंगे तो कोलेस्ट्रॉल है जो एक वांछित होना चाहिए 200, वहाँ पे 145.6, अर्थात ये कोई घातक नहीं है, ये ठीक है, अधिक से अधिक इतना होना चाहिए 200, फिर भी ये अच्छी अवस्था मानी गई है। और आप आप देखेंगे ट्राइग्लिसराइड है वो अधिकतम यानी जो होना चाहिए, जो सुखद हो, वो 200 तक है, इसमें 218.4 आ गया है। तो इन्हें इसके लिए भी दिशा निर्देश मैं बता दिया हूँ। और देखेंगे तो HDL जो 44 आया है वहाँ पर 60 होना चाहिए, जिसमें इनके पोषण की क्या विसंगतियाँ हैं और उसके बारे में मैंने उनको बता दिया है कि आपके लाइफस्टाइल में आप जो अति स्वतंत्र है और कुछ ओसीडी के भोजन जो आप करते हैं, ओसीडी के जो विचार हैं उनको त्यागना पड़ेगा, आपको खाने पीने में बदलाव लाना पड़ेगा, अपनी जीवन शैली में बदलाव लाना पड़ेगा। आप जो कार्बोहाइड्रेट अत्यधिक लेते हैं वो फूड आपको बंद करने पड़ेंगे, संतुलित लेना पड़ेगा और ओमेगा फैटी एसिड वाले जो भोजन हैं वो आपके पास में कम है, उसको आपको वृद्धि करना पड़ेगा। तो आप अपनी बीमारी को नियंत्रण कर लेंगे और आप अपना अगला जीवन वो बढ़िया जी सकेंगे। मेरे कहने का तात्पर्य है कि जीवन और मृत्यु के बीच में आपको कैसे जीना है, ये फैसला आपको करना है। तो हमें कुछ लैब की जानकारियों की आवश्यकता पड़ती है तो हमें जांच करवानी चाहिए। काफ़ी जगह आप देखेंगे, सुन लेंगे, पर जो इलाज आप कहीं पे भी पढ़ते होंगे, देखते होंगे, सुनते होंगे, वो एक उपचार बताया गया है। ये नहीं होता है कि सबके लिए लागू पड़ेगा, ऐसा ज़रूरी नहीं होता है, क्योंकि हर व्यक्ति की जो संरचना है वो भिन्न है, शरीर की संरचना भिन्न है, दिमाग के विचार भिन्न है, उनके वातावरण भिन्न है, तो उसमें क्या बदलाव देना, ये अच्छे एक आपके निकट कोई डाइटिशियन हो या साइकोलॉजिस्ट हो, आप उनसे संपर्क कीजिए, ज़रूर आपको निदान मिलेगा। अगर आप कोई सार्थक टिप्पणी करेंगे तो सार्थक टिप्पणी का जवाब दूंगा। मिलते हैं नए अपडेट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।